Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी से english translate बनाने के लिए सीखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो इस वीडियो में हम can का प्रयोग से english translate को बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, पहला में है तुम अब जा सकते हो, तुम अब जा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए तुम यहाँ पर सब्जेक्ट में है, तो तुम का english क्या होता है, यू होता है। तो यहाँ पर लिख दिए हम लोग यू। अब देखिए यू जो है वो यू के साथ यहाँ पर है, देखिए सकते हो, तो यू के साथ हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करेंगे can का। तो you can, और यहाँ पर देखिए जाना, तो यहाँ पर जाना है, तो जाना क्या है, वर्ब है, तो वर्ब यहाँ पर जाना है तो इसका english हो जाएगा गो, you can go. अब देखिए यहाँ पर है अब, यानी कि तुम अब जा सकते हो, तो अब का english क्या होता है, now, N O W, now, और फिर फुल स्टॉप लगा देंगे। तो इस तरह से तुम अब जा सकते हो, you can go now, यानी कि तुम अब जा सकते हो। सेकेंड में है तुम यहाँ रुक सकते हो, तुम यहाँ रुक सकते हो। तो यहाँ पर देखिए तुम है, तो तुम का english होता है यू। उसके बाद यहाँ पर भी हम लोग can का प्रयोग करेंगे, you can, और यहाँ पर वर्ब है रुकना, तो रुकना का english होता है stop, S T O P, stop. तो you can stop, तो यहाँ रुक सकते हो, तो यहाँ का english हो जाएगा here, H E R E, here, और फिर फुल स्टॉप लगाएंगे। तो इस तरह से you can stop here, तुम यहाँ रुक सकते हो। देखिए अगला है थर्ड में, वे लोग अब खेल सकते हैं, वे लोग अब खेल सकते हैं। तो वे लोग, वे लोग का english होता है they, T H E Y, they. उसके बाद दे का के साथ हम लोग फिर can का प्रयोग करेंगे, क्योंकि हम use of can पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो they can, खेलना है यहाँ पर, तो खेलना का english होता है play, P L A Y, play, और अब खेल सकते हैं, तो अब का English now, N O W, और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से they can play now, वे लोग अब खेल सकते हैं। चलिए अगला है फोर में, वे मैच जीत सकते हैं, वे मैच जीत सकते हैं। तो वे यानी कि वे लोग हैं, तो वे का english हो जाएगा दे।
और फिर यहाँ पर हम लोग can helping verb का प्रयोग करेंगे, तो they can, और यहाँ पर देखिए जीतना, तो जीतना का english होता है win, W I N win. They can win, और क्या जीत सकते हैं, तो मैच जीत सकते हैं, तो they can win. देखिए यहाँ पर मैच है तो मैच के पहले हम लोग आर्टिकल the लगाएंगे, तो they can win the match, M A T C H match, और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से वे मैच जीत सकते हैं, they can win the match. चलिए अगला है फाइव में, यह लड़की नाच सकती है, यह लड़की नाच सकती है। तो यहाँ पर देखिए यह है पहले, तो दिस का प्रयोग करेंगे, दिस और लड़की, लड़की का English girl, G I R L girl, this girl. उसके बाद फिर हम लोग हेल्पिंग वर्ब can का प्रयोग करेंगे, this girl can, और फिर नाचना, तो नाचना का English dance, D A N C E dance, और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से यह लड़की नाच सकती है, this girl can dance. चलिए अगला है, मैं उसकी मदद कर सकता हूँ, मैं उसकी मदद कर सकता हूँ, यानी कि यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट में है मैं, तो मैं का english हो गया आई, और आई के साथ हम लोग can का प्रयोग करेंगे, तो I can उसकी मदद कर सकता हूँ। तो यहाँ मदद करना, मदद करना का english होता है help, H E L P help. I can help, और किसकी मदद करने की बात हो रही है, तो उसकी, तो उसकी यहाँ पर ऑब्जेक्ट में है, तो उसकी मतलब यानी वो स्त्रीलिंग है, फेमिनिन जेंडर है, तो उसकी का english हो जाएगा her, H E R her, her means उसकी और his means उसका। I can help her और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से I can help her, मैं उसकी मदद कर सकता हूँ। नेक्स्ट है सेवन में देखिए, तुम अंग्रेजी बोल सकते हो। तो यहाँ पर तुम अंग्रेजी बोल सकते हो, तो तुम का english होता है यू, और यू है तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर can लगेगा, तो you can और बोलना, बोलना का english होता है स्पीक। और यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट में क्या है, अंग्रेजी, तो अंग्रेजी का english, और फिर फुल स्टॉप। तो इस तरह से तुम अंग्रेजी बोल सकते हो, you can speak English. Next है, वह हॉकी खेल सकता है। तो वह हॉकी खेल सकता है, इसका english translate क्या बनेगा, इसका जवाब आपको comment में बताना है। जिसका भी आंसर सही होगा उसे मैं रिप्लाई करूंगा।
तो friends, I hope कि आपको use of can के ये सारे translate अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like करें और Channel पर नए हो तो Channel को भी Subscribe करें। धन्यवाद।